गिब दा केरेक्टर स्केच ओफ लेंचो लेंचो का केरेक्टर स्केच लिखी है फ्रेंट से क्लाश 10 में वेरी वेरी इंपोर्टन टोपिक है हो सकता है कि इस बार के बोर्ड एक्जाम्स में गिब दा केरेक्टर स्केच ओफ लेंचो पूछा जा सकता है तो दोस्तो पहला पॉइंट है पूर में लेंचो वाज पूर फार्मर लेंचो के गरीब किसान था बट वन येर हीज क्रोप वाज कम्प्लेटली डिस्ट्रोइड बाई दा हेल्स स्टोंस एक साल उनका जो फसल था वहाँ पूरी तरह से डिस्ट्रोइड हो गया बरवाद हो गया ओला पढ़ने के कारण ओला बिरिष्टी के कारण नोबडी हेल्पड हीम किसी ने उनकी मदद नहीं की वहाँ असहाय लचार और दुखी था हम फेत इन गोड इस वर में दिडिली विश्वास लेंचो हैड फं फेत इन गोड लेंचो को इस वर में दिली विश्वास था He believed that God would help him in misery उनका मानना था कि जो गोड है वह संकट के समय में इस मुसीबत के समय में हमारी मदद जरूर करेंगे He would not let him die in hunger वे हमें भूके मरने नहीं देंगे ऐसा मानना था लेंचो का उनको पुरा भगवान पर गोड पर पुरा भरोसा था तिसरा पॉइंट है simple and innocent सधारन और भोला पन मासुम लेंचो वाज वेरी simple and innocent लेंचो बहुत ही सधारन और मासुम था मासुम मतलब होता है भोला उन्होंने भगवान को एक पत्र लिखा and requested to send him 100 पेस और उन्होंने अनुरोद किया 100 पेस सेंड करने के लिए उन्होंने कोई आस्चर नहीं हुआ जब उन्होंने पस्ट आपिस का दवरा किया और उन्होंने एक receipt किया envelope जिसमें पैसे थे he believed that it was from God उन्हें पुरा यकीन था कि यह भगवान के घर से आया है तो फ्रेंट से कहानी के अधार पर लेंचो का जो character है कि वह एक गरीब वेकती है और उन्हें इसवर में पूर्न विश्वास है और वह एक मासूम बेकती भी है एक भोला बेकती है जब उनका फसल बरबाद हो गया तो उन्होंने भगवान को एक पत्र लिखा और उन्होंने मांग की 100 पेसस और जब वे post office गए तो उन्हें लिफाफा में 100 पेसस गोड के address से भगवान के address से उन्हें प्राप्त हुआ तो उन्हें पुरा यकीन था, जब उन्होंने उस envelope को खोला तो उन्हें 70 पेसस थे, तो उन्हें पुरा यकीन था कि हमें God ने 100 पेसस से सेंड किये हैं, लेकिन post office वालों ने 30 पेसस इस से चुरा लिए हैं, निकाल लिए हैं और वे उनकी सिकायत करते हैं भगवान से और पुना भगवान को दुबारा पत्र लिकर बताते हैं कि आपने जो मुझे 100 पेसे सेंड किये हैं पॉस्ट ओपिस वालों ने 30 पेसे से चुरा लिए हैं तो इससे सब जाहिर होता है कि जो करेक्टर है लेंचो का वह बहुत ही भोला है बहुत ही मासूम है तो फ्रेंड्स आई यह होप कि आप सभी को गिवदय करेक्टर इसके चुप लेंचो पसंद आया होगा